नमस्कार दर्शकों, आयाम के इस अंक में मैं शशि सिन्हा आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज का हमारा विषय है टिकली आर्ट के क्षेत्र में रोजगार के अवसर। टिकली कला बिहार के प्राचीन कलाओं में से एक है, जिसका बहुत ही समृद्ध और गौरवशाली इतिहास रहा है। ये कला की शुरुआत पटना सिटी में हुई। तो आइए इस विषय पर बात करने के लिए आज हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं इस इस कला के बहुत ही बड़े कलाकार, प्रसिद्ध कलाकार अशोक कुमार विश्वास जी, जिन्होंने देश और विदेश में इस कला के क्षेत्र में अपना परचम लहराया। तो आइए जानते हैं इस बारे में और भी बहुत सारी बातें। आपका बहुत बहुत स्वागत है सर हमारे आज के इस कार्यक्रम में। तो सर, हम सब ये जानना चाहते हैं कि इस कला की शुरुआत कब और कहाँ हुई?
टिकुली कला बिहार का बहुत ही पुराना लोक कला है और कहा जाता है कि मौर्य पीरियड से इसका शुरुआत हुआ और पटना सिटी ही इसका मुख्य स्थान रहा है।
जी।
लघु उद्योग के रूप में पटना सिटी में इस काम को किया जाता था। टिकुली कला का परिचय थोड़ा दे देना अच्छा रहेगा। टिकुली कला इसका नाम क्यों है, पहले क्या इस, इसका स्वरूप था, आज क्या स्वरूप है।
जी जी।
टिकुली कला एक्चुअली बिंदी ही बनता था, जिसे बिंदी को हम लोग लोकल भाषा में हम लोग टिकली बोलते हैं। तो पहले कांच का टुकड़ा लेते थे, उस पर गोल्ड फॉइल चढ़ा करके कलाकारी करते थे और पटना सिटी में मुख्य रूप से इस काम को किया जाता था और इसे पूरे देश विदेश में भेजा जाता था।
जी।
लेकिन बाद में इसमें बदलाव आया, धीरे धीरे इसमें बदलाव आया और आज लकड़ी पर एनामेल पेंट से कलाकारी किया जाता है और उस पर टिकुली पेंटिंग का जो मोटिव होता है उसको उभारा जाता है और देश विदेश में उसको सप्लाई किया जाता है। इससे बहुत सारे लोग जुड़े हुए हैं, बहुत सारे कलाकार इससे जुड़े हुए हैं और और नए कलाकार आ रहे हैं।
जी।
इस काम को हम लोग आगे बढ़ा रहे हैं। एक गौरव की बात है कि बिहार के इस कला को हम लोग पूरे देश विदेश में फैला रहे हैं। साथ साथ बिहार का जो संस्कृति है इस कला के द्वारा हम लोग बाहर भी भेज रहे हैं।
जी, बहुत ही अच्छा सर। सर, हम सब ये जानना चाहते हैं कि आपका बचपन कहाँ बीता और इस कला के प्रति आपका इतना रुझान कब और कैसे हुआ?
मेरा जन्म डेहरी ऑन में हुआ, जो रोहतास जिला का एक छोटा सा जगह है और वहीं मेरा जन्म हुआ।
जी जी।
मेरा पढ़ाई पढ़ाई लिखाई भी वहीं हुआ और school, middle school, high school और उसके बाद कॉलेज भी वहीं किए। उसके बाद जब आ, सरकार का सपोर्ट मिला तो फिर पटना शिफ्ट कर गए ताकि इस कला को और आगे हम बढ़ा पाएँ।
जी। जी।
मैं, मेरे परिवार में हम लोग सात भाई बहन हैं। पिताजी साधारण सा काम करते थे, बिल्कुल एक हॉस्पिटल में सुपरवाइज़र थे, वहाँ का काम करते थे। माँ हाउस वाइफ थी, माँ भी बहुत सपोर्ट करती थी अपना सिलाई से घर को चलाने में।
जी जी।
तो हम लोगों का ऐसा था कि मतलब आर्थिक स्थिति बहुत अच्छा नहीं था, तो पिताजी पर हम लोग बहुत ज़्यादा बोझ नहीं डाले। मैट्रिक तक उन्होंने पढ़ाई लिखाई करवाया। उसके बाद फिर जितना भी हम लोग खुद से कमाई करते थे, मतलब शुरू में हम साइन बोर्ड लिखना, बैनर लिखना, ये सबसे अर्न करते थे और बाद में टिकुली कला से अर्न करने लगे।
जी।
तो अपना जो भी खर्चा होता था, पढ़ाई लिखाई हो, जो भी चीज़ होता था, उसका हम लोग खर्चा अपने से उठाएं और इस कला को आगे बढ़ाने में हम लोग।
तो उस वक्त से ही आपका रुझान इस तरफ हो गया।
जी जी
कहने का मतलब है कि स्कूल के टाइम से ही, बचपन से ही आपका रुझान रहा।
जी जी।
जी। तो सर ये बताएं कि अभी जो वर्तमान समय है तो ये टिकली कला का अभी का जो स्थिति है वो क्या है?
टिकुली कला कुछ साल पहले टिकुली कला कोई भी नहीं जानते थे, लोग इसको नहीं जानते थे, लेकिन आ, इसको आगे बढ़ाने में बहुत सारा मदद मिला, यहाँ का लोगों का मदद मिला, सरकार का मदद मिला, जिसके वजह से आज हम इस कला को देश विदेश में फैला रहे हैं।
जी।
इंडिया के हर मार्केट में टिकुली कला को भेज रहे हैं, साथ साथ विदेश में भी भेज रहे हैं।
जी जी।
टिकुली कला का पहले ये ऐसा था कि डेहरी ऑन से पढ़ाई लिखाई की है, लेकिन मैट्रिक पास करने के बाद पटना आ गए और पटना में बिहार सरकार का शिल्प अनुसंधान संस्थान उस वक्त हुआ करती थी, अभी उसका नाम है उपेंद्र महारथी शिल्प अनुसंधान संस्थान।
हम्म, जी। जी जी।
वहाँ आकर के 1973 में इस कला का ट्रेनिंग लिया। ट्रेनिंग लेने के दौरान मेरे गुरुजी थे लाल बाबू गुप्ता, और ट्रेनिंग लेने के दौरान उन्होंने कहा कि जो काम एक साल में लोग करते हैं आप तीन महीना में ही उसको कंप्लीट कर लिए।
हम्म।
इसका कारण क्या था कि एनामेल पेंट से काम करने का जो आदत है वो शुरू से ही था हम लोगों में, क्योंकि मेरे बड़े भैया का पेंटिंग का दुकान था, वहाँ ट्रेनिंग लिए थे, उनके साथ काम करते थे, तो एनामेल पेंट से काम करने का जो आदत था वो डेवलप हो गया था।
जी जी।
अब ब्रश पर कंट्रोल भी था, जिसको तीन महीना में हम पूरा काम को सीख लिए उपेंद्र महारथी संस्थान में। और उसके बाद में फिर संस्थान में ऐसा हुआ कि जो अच्छे कलाकार होते हैं वहाँ पर उनको काम देने लगते हैं। गवर्नमेंट का नियम था कि जो भी अच्छे कलाकार होंगे, जो अच्छा ट्रेनीज होंगे, उनको वो लोग वहाँ पर काम देना चालू करेंगे, ताकि उनको आर्थिक मदद भी मिले, कला को भी आगे बढ़ाया जाए।
हम्म हम्म।
तो गवर्नमेंट का सपोर्ट मिलने लगा। आर्थिक मुश्किल का सामना तो शुरू से ही करना पड़ा था, तो मुझे पैसा मिलने लगा, तो बहुत एनकरेजमेंट मिला मुझे और इस कला को बहुत ज़ोर शोर से करने लगे।
जी जी। जी जी।
जब हम यहाँ पर ट्रेनिंग लिए तीन महीना पटना में थे, लेकिन उसके बाद हम वापस घर चले गए और अपने सारे भाई बहन को इस कला को सिखा दिया। उसके बाद ऐसा हुआ, मेरे जान पहचान के बहुत सारे ऐसे लोग थे जो कि बहुत उनको पसंद आया ये कला, तो उनके परिवार को भी हम इस कला को सिखा दिए। इससे फ़ायदा क्या हुआ कि एक ग्रुप बन गया और हर महीने में बहुत अच्छा क्वांटिटी में इसका प्रोडक्शन करके गवर्नमेंट को दे देते थे। और गवर्नमेंट का पॉलिसी ऐसा था उस वक्त कि जो भी अच्छे कारीगर जो भी काम करके लाएंगे उनका जो भी है सामान हम परचेज कर लेंगे और तुरंत पेमेंट कर देंगे। बहुत अच्छा पॉलिसी था और बहुत दिन तक ऐसा चलता रहा, जिसकी वजह से काम हम लोग बहुत अच्छे ढंग से करते रहे।
जी।
1981 में 81 में अचानक मेरे घर में यहाँ का उपेंद्र महारथी संस्थान का एक स्टाफ आए और उन्होंने कहा कि श्रीमती इंदिरा गांधी द्वारा आपके द्वारा बनाया हुआ जो टिकुली पेंटिंग है इसको सिलेक्ट किया गया है और 82 में जो एशियाड होने वाला है उसमें पाँच हज़ार कलाकार एथलीट आएंगे और उनको गिफ्ट किया जाएगा।
हम्म हम्म।
तो ये मेरे लिए बहुत गौरव का बात था और तुरंत हम लोग सभी पूरा टीम हम लोग मिल करके उस काम को स्टार्ट किए और मुझे एक एक साल का समय दिया गया था और करीब बीस हज़ार पीस हमें बनाने के लिए दिया गया।
वाह, ये तो बहुत ही अच्छी बात। जी। जी।
तो हम लोग सभी कोई मिल करके, पूरा ग्रुप मिल करके, साथ में हमारे गुरुजी भी साथ दिए थे और सभी मिल करके हम लोग बीस हज़ार पीस बनाए और इंडिया में आए जितने भी एथलीट थे सभी को चार पीस करके गिफ्ट किया गया। ये हमारे लिए बहुत गौरव का बात रहा है और टिकुली कला के लिए भी बिहार के इस कला को पूरे देश भर में नहीं बल्कि एशियन कंट्री में भी भेजा गया।
सही बात है।
ये तो बहुत बड़ा हम लोगों को एक्सपोजर मिला।
हम्म हम्म। सही बात है सर। तो ये जो कला है इसकी इसको बनाने की विधि क्या है और इसमें सर क्या क्या मटेरियल यूज़ किए जाते हैं?
हाँ तो प, हाँ पहले पहले हम शुरू से इसके बारे में बता देते हैं कि टिकुली कला टिकुली से बिंदी से आज का जो स्वरूप है, जैसे आज ये स्वरूप है इसका, आज जो ये है इस तरह का चीज़ बनाया जाता है।
जैसे पहले कुछ और यूज़ किए जाते थे। जी। हम्म। जी। हाँ, हमारे दर्शक भी देख पाएंगे।
हाँ, आज इस तरह का चीज़ बनाया जाता है, डेकोरेटिव प्लेट के रूप में है, वॉल हैंगिंग है, कोस्टर है, ट्रे है, उसके बाद पेन स्टैंड है, बहुत सारा यूटिलिटी आइटम हम लोग बनाते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इसका प्रचार प्रसार हो सके, ज़्यादा से ज़्यादा लोग इसको खरीदें और टिकुली कला को लोग जानें।
जी।
तो इसको बनाने का सबसे पहला तरीका है, सबसे पहले क्या होता था कि टिकुली बनाते थे, बिंदी बनाते थे या बिंदी के रूप में उसका इस्तेमाल होता था। और कहा जाता है कि मौर्य पीरियड से काम चलता आ रहा है और मुग़ल पीरियड में इसको काफ़ी बढ़ावा मिला। मुग़ल पीरियड में पटना सिटी में करीब पाँच हज़ार कलाकार ऐसे थे जो इस काम को करते थे और सभी को मिल करके इस काम को करते थे और बाहर भी भेजते थे, इंडिया से बाहर भी जाता था और देश भर में भी जाता था सब।
हम्म हम्म। सर और भी दिखाएंगे और भी जो पेंटिंग्स वगैरह है।
हाँ हाँ, और जैसे इस तरह का जो ये है, जैसे इस तरह का पेंटिंग हम लोग करते हैं, ये है, है।
जी।
उसके बाद फिर ये हीट प्रूफ और वाटर प्रूफ होता है, हम लोग ऐसे बनाते हैं, एनामेल पेंट का इस्तेमाल करते हैं और हीट प्रूफ और वाटर प्रूफ है ये।
जी जी। हम्म हम्म।
तो इसका हम लोग ये करें, सबसे ज़्यादा पूरे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा डिमांड इसी कोस्टर का है।
बहुत ही खूबसूरत है सर, काफ़ी बारीक काम है और बहुत ही मेहनत से किया गया है।
बहुत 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 मेहनत है।
जी।
इसके बारे में डिटेल्स में हम अभी बता रहे हैं कैसे इसको किया जाता है।
जी।
जैसे ये एक हो गया, अभी हम बता रहे थे तो यूटिलिटी आइटम हम लोग बनाते हैं, तो इसमें पेन स्टैंड हो गया, ये ट्रे हो गया, इस तरह का चीज़ हम लोग बनाते हैं।
जी जी। ट्रे। जी।
ज्वेलरी बॉक्स है, बहुत सारा यूटिलिटी आइटम हम लोग बनाते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इसका बिक्री हो। एक इसका जो ख़ास चीज़ है बता देते हैं। पहले क्या होता था कि पहले ऐसा था कि कांच पर बिंदी बनाते थे।
चलिए एक दिखाइए।
उसका प्रोसेस थोड़ा बता देते हैं शॉर्ट में।
जी जी।
जैसे इस तरह का डिज़ाइन हम लोग लेते हैं और किस तरह का डिज़ाइन हम लोग लेते हैं और क्यों ये डिज़ाइन लेते हैं, ये हम डिटेल्स में बता रहे हैं।
जी बताइए।
सबसे पहले बिंदी पहले जो बनता था वो कैसे बनता था। बिंदी बनाने के लिए कलाकार लोग क्या करते थे, पहले कांच लेते थे, कांच को पिघला करके बड़ा बैलून जैसा बनाते थे और उसका फिर कटिंग किया जाता था।
जी।
कटिंग मुस्लिम लोग करते थे और कटिंग करके बिंदी का शेप देते थे और फिर हिंदू मेल को देते थे। हिंदू मेल का काम था कि उस कांच के टुकड़े के ऊपर जो बिंदी के रूप में बनता था उसके ऊपर गोल्ड फॉइल चढ़ाते थे और फिर उसको फिनिश करके हिंदू फीमेल को दे देते थे।
हम्म हम्म।
सबका काम बटा हुआ था, अलग-अलग इसका काम बटा हुआ था।
जी।
हिंदू फीमेल जो है बांस का बना हुआ पेंसिल, नुकीला पेंसिल बनाते थे, उससे उस पर खरोच करके डिजाइन बनाते थे और डिजाइन बना करके और उसके ऊपर में कलर फिल करते थे।
हम्म हम्म।
कलर फिल करके उसके बाद एक लेट का लेयर देते थे और लेट का लेयर देने के बाद उसके ऊपर गोंद लगा करके तब उसको यूज़ करने लायक बना करके मार्केट में भेजते थे।
जी जी।
ये तरीका था पहले शुरुआती दौर में।
जी।
उसके बाद क्या हुआ, सेकेंड स्टेज में क्या हुआ, ट्वेंटी सेंचुरी में इसमें काफ़ी बदलाव आया, क्योंकि इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट आ गया था।
हम्म।
उसके बाद जो बिंदी था गोल्ड का बना हुआ, उसका दाम भी ज़्यादा था, तो लोग इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट की तरफ भागे।
हम्म। हम्म।
इससे क्या हुआ कि जो कारीगर लोग पटना सिटी के थे उनको रोजी रोटी का दिक्कत का सामना करना पड़ा और जिससे क्या हुआ कि उनके दिमाग में आया क्यों नहीं हम इसमें बदलाव लाएं, अगर हम बदलाव लाते हैं तो डिमांड फिर से बढ़ेगा, हम लोग का रोजी रोटी बढ़ेगा।
जी जी।
तो उनके दिमाग में आया कि छोटा कांच पर अगर हम लोग बिंदी बना सकते हैं तो क्यों नहीं बड़ा कांच का टुकड़ा ले ले और उस पर कलाकारी करे, उसका यूज़ बदल जाएगा।
हम्म।
वो डेकोरेटिव प्लेट के रूप में, विंडो पैनल के रूप में या टेबल टॉप के रूप में या बहुत सारा उसका यूज़ है, उस ढंग से इसका इस्तेमाल होगा, इसका डिमांड बढ़ेगा और मार्केट में डिमांड बढ़ने से हम लोग का रोजी रोटी बढ़ेगा।
जी। जी, तो ये बिंदी से चल कर के सजावट के सामान में ये परिवर्तित हो गया है।
ये सजावट के परिवर्तित हो गया।
जी।
तो सेकंड स्टेज में ये आया।
हम्म।
लेकिन उसके बाद क्या हुआ, गोल्ड कंट्रोल भी आ गया था और गोल्ड का दाम ज़्यादा होने से वो लोग सोचे कि गोल्ड के बदले में अगर हम लोग एनामेल पेंट का यूज़ करते हैं कांच के पर, तो भी हम लोगों का रोजी रोटी बना रहेगा और हम लोग नए ढंग से इसको पेश कर सकते हैं।
जी।
तो थर्ड स्टेज में गोल्ड कांच के ऊपर में गोल्ड फॉइल की जगह एनामेल पेंट से कलाकारी करने लगे।
जी जी।
इससे फ़ायदा हुआ कि मार्केट भी उनको मिलने लगा। लेकिन उसी वक्त उपेंद्र महारथी जापान गए थे और 1955 में उपेंद्र महारथी शिल्प अनुसंधान जो अभी है बिहार सरकार का, उसका स्थापना हो चुका था।
हम्म।
तो उस वक्त उपेंद्र महारथी जब जापान गए तो जापान में देखे कि जापानीज कारीगर लोग लकड़ी के ऊपर में इस ढंग से पेंटिंग करके लकड़ी को लकड़ी को पहले पेंट करते थे, इस ढंग से पेंट करके उस पर एनामेल पेंट से पेंट करते थे और उस पर फिर कलाकारी करते थे।
जी। हम्म। हम्म। जी।
जब उन वो देखे वहाँ पर जापान में देखे, तब उनके दिमाग में आया कि क्यों नहीं हमारे यहाँ जो टिकुली पेंटिंग होता है जो हम लोग कांच पर करते हैं, कांच को रिप्लेस करके हम लोग अगर लकड़ी ले आते हैं तब हमारा जो टिकुली पेंटिंग है ये काफ़ी उभर कर आएगा और लोग उसको ज़्यादा पसंद करेंगे।
वाह।
चूँकि कांच जल्दी टूट जाता है तो उसको कैरी करना भी दिक्कत है, तो लकड़ी अगर आ जाता है तो इसका जो कुटीर उद्योग है उसको और काफ़ी फैला सकते हैं।
हम्म हम्म हम्म।
जब उनके दिमाग में ये चीज़ आया तो यहाँ आकर श्री लाल बाबू गुप्ता जो उपेंद्र महारथी शिल्प अनुसंधान संस्थान का इंस्ट्रक्टर थे, उनको उन्होंने ट्रेनिंग दिया।
जी बिल्कुल।
ट्रेनिंग देने के बाद फिर 1973 में जब हम ट्रेनिंग लिए तब पूरी अच्छी तरह चीज़ को समझ गए और उसके बाद काम करना चालू कर दिया।
जी जी।
ये तो बहुत ही अच्छी बात है कि बिंदी से लेकर के ये जो हमारी जो कला है ये सजावट के रूप में परिवर्तित हुई और देश विदेश में अपना परचम लहराया ये कला।
हम्म। हाँ। हाँ, इसमें एक बात और बता देते हैं, जैसे ये प्लेट है, प्लेट को किस ढंग से तैयार किया जाता है।
हम्म।
जैसे लकड़ी पर, लकड़ी पर पहले क्या किया जाता है, पहले लकड़ी पर बनता था, उसके बाद हार्डबोर्ड आया और आज एमडीएफ का इस्तेमाल करते हैं।
हम्म।
ये जो प्लेट है एमडीएफ प्लेट है।
जी जी।
पहले बड़ा एमडीएफ का टुकड़ा लेते हैं, उसका कटिंग होता है अपने इच्छा अनुसार, उसके ऊपर फिर एनामेल पेंट किया जाता है।
हम्म।
एनामेल पेंट करने का मेन कारण है कि हम लोग चाहते हैं जो भी चीज़ बनाते हैं हम लोग यूटिलिटी आइटम बनाते हैं, और यूटिलिटी आइटम बनाने के लिए अगर हम लोग हीट प्रूफ और वाटर प्रूफ उसको करते हैं तो लोग उसको खरीदेंगे, क्योंकि कोस्टर है, कोस्टर पर हीट पड़ेगा ही और पानी पड़ेगा ही, तो हीट प्रूफ और वाटर प्रूफ करना बहुत ज़रूरी था, इसलिए एनामेल पेंट का इस्तेमाल करते हैं।
हम्म। हम्म।
और उसके लिए पहले हम लोग प्लेट का कटिंग करके उस पर एक कोट एनामेल पेंट करते हैं, फिर धूप में सुखाते हैं, उसके बाद फिर उसके ऊपर सैंड पेपर रगड़ते हैं। इसी तरीक़ा से चार बार करते हैं। चार बार करने के बाद ये जाकर प्लेट तैयार होता है।
बहुत लंबा प्रोसेस से गुजर करके यहाँ तक कि हमारे सामने आते हैं बन करके।
बहुत लंबा प्रोसेस है। हाँ हाँ। हम्म तो ये प्लेट पहले तैयार होगा। प्लेट तैयार होने के बाद तब हम लोग क्या करते हैं कि डिज़ाइन बनाते हैं। मेरे दिमाग में रहेगा कि कौन सा डिज़ाइन इसके ऊपर बने, तो इसका कोई कुछ खास कारण है, कुछ खास डिज़ाइन ही बनाते हैं। हम लोगों का मन है कि हम बिहार के संस्कृति को पूरा दुनिया को दिखाएं, तो बिहार का जो हम लोग का कल्चर है उसी चीज़ को इस पर बनाते हैं।
जी। हम्म।
पहले पेपर पर ड्रॉ करते हैं, तो कौन सा चीज़, कौन सा थीम हम लोग लेते हैं, जैसे हमारा जो धर्म हो गया, राधा कृष्ण हो गए, या रामायण का जो सीन हो गया, या बहुत सारे देवी देवता हो गए, उनके बारे में हम लोग स्केच करते हैं। स्केच करके फिर इसके ऊपर ट्रांसफ़र करते हैं ट्रेसिंग पेपर द्वारा।
हम्म।
ट्रांसफ़र करने के बाद फिर फ्री हैंड इस पर कलरिंग होता है, एनामेल पेंट से फ्री हैंड हम लोग सब कुछ करते हैं। तो इस ढंग से इसके ऊपर ये बता, तो डिज़ाइन जब बनाते हैं तो थीम जब हम सेलेक्ट करते हैं, थीम में हम लोग सबसे पहले धर्म को लेते हैं, हमारा रीति रिवाज हो गया, जैसे शादी ब्याह में जो रीति रिवाज होता है, या पर्व त्यौहार जैसे होली, छठ, उसके बाद हाँ विषय वस्तु है, इसके ऊपर हम लोग बनाते हैं।
मतलब इसके जो विषय वस्तु हैं, तो ये सब सारा कुछ जो हमारा त्योहार है ये सब कुछ। जी।
और जैसे लोगों का रहन सहन, जैसे गांव का लोगों का रहन सहन क्या है वो हम लोग बनाते हैं। तो खास तरह इस तरह का चीज़ को हम लोग दिखाते हैं। जैसे देखिए ये जो हो गया, ये राधा कृष्ण का जीवनी है, जैसे राधा कृष्ण हो गए, ये हमारा जो संस्कृति, हमारा जो धर्म है उससे रिलेटेड रिलेटेड है।
यस। जी। ये बहुत ही खूबसूरत, बहुत खूबसूरत।
तो इस धर इस तरह का हम लोग लेते हैं, थीम लेते हैं
हमारी जो परंपराएं हैं उनको उकेरा गया है बहुत ही खूबसूरती से।
यही। तो इसमें हम लोग एनामेल पेंट द्वारा इस चीज़ को करते हैं। एनामेल पेंट से काम करना बड़ा टफ होता है और बहुत आसान है, क्योंकि ट्रिपल जीरो ब्रश का इस्तेमाल करते हैं।
जी जी।
एनामेल पेंट से और ट्रिपल जीरो ब्रश से काम करना बड़ा टफ होता है, फिर भी उस काम को हम लोग करते हैं, क्योंकि एनामेल पेंट से इतना बारीक पेंटिंग कहीं सुने नहीं है।
हम्म। जी।
और एक ख़ास कारण है एनामेल पेंट से करने का कि इसको हम दूसरे पेंटिंग से बिल्कुल भिन्न दिखाना चाहते हैं।
जी।
और हमारा जो टिकुली पेंटिंग है इसका ख़ास एक पहचान है, क्योंकि इसका अपना पहचान है। और ये जो थीम हम लोग लेते हैं, जिस स्टाइल में हम लोग बनाते हैं, इसका कुछ कारण है। हम लोग पटना कलम जो है, जो बिहार का एक बहुत मतलब ख़ास मतलब पेंटिंग रहा है, बहुत खूबसूरत पेंटिंग रहा है, उससे काफ़ी इंस्पायर्ड थे हम लोग।
हम्म। जी जी।
मधुबनी पेंटिंग जो बिहार का बहुत ही फेमस पेंटिंग है, उससे इंस्पायर्ड है। अब प्लस उपेंद्र माते जब जापान गए थे, वहाँ देख कर आए थे किस टेक्निक से इस लकड़ी पर पेंटिंग किया जा रहा है।
तो मधुबनी पेंटिंग में और जैसे टिकली कला है, तो ऐसा देखने में थोड़ा समानता लगता है, तो इसमें क्या अंतर है सर दोनों में?
हाँ हाँ। हाँ। हाँ हाँ, एकदम सही सवाल है आपका, क्योंकि देखिए मधुबनी पेंटिंग से इंस्पायर्ड है तो कुछ तो उसके जैसा लुक तो रहेगा, कुछ रहेगा, पूरा का पूरा नहीं, थोड़ा सा मतलब फाइव परसेंट मधुबनी पेंटिंग जैसा लुक रहेगा।
हम्म। जी जी।
मधुबनी पेंटिंग में जैसे फिगर को बनाते हैं थोड़ा बड़ा रहता है, हम लोग का फिगर बिल्कुल छोटा रहता है।
छोटा रहता है।
जो भी फिगर हम लोग बनाते हैं उसमें ह्यूमन बॉडी का जो फॉर्मूला है, जो प्रोपोर्शन होना चाहिए, उसको हम लोग मेंटेन करते हैं। मिनिएचर टाइप का हम लोग का पेंटिंग है, बिल्कुल डिफरेंट है।
जी।
दो अगर एक मधुबनी पेंटिंग रखते हैं, बगल में टिकुली पेंटिंग रखते हैं, दोनों को देखने पर लगेगा बिल्कुल अलग है, इसका अपना एक पहचान है।
जी जी।
इसमें इसका बिल्कुल मतलब समझ लीजिए दूसरा कोई पेंटिंग से उसका नकल नहीं है, और मधुबनी पेंटिंग से इंस्पायर्ड है तो उसके जैसा लुक है, पटना कलम का लुक है थोड़ा बारीकी में, और जापानीज टेक्निक का इसमें समावेश है, जिसकी वजह से इसको अलग इसका पहचान बना करके हम लोग इसको आगे बढ़ा रहे हैं।
जी। हम्म हम्म। जी। तो सर मैं ये जानना चाहती हूँ कि ये यहाँ तो बहुत प्रसिद्ध है हमारे इंडिया में, लेकिन विदेशों में भी बहुत प्रसिद्ध है, तो इस बारे में कुछ आप मुझे बताएं।
हम्म, जी। हम्म, देखिए सरकार के तरफ से चार बार मुझे इंडिया रिप्रेजेंट करने का मौका मिला।
हम्म।
तो इसमें सबसे पहला जो मेरा एग्जीबिशन हुआ था साउथ कोरिया में, सियोल में हुआ था।
जी, बहुत ही अच्छी बात है। जी।
तो इंडिया से हम लोग पंद्रह लोग गए थे, पूरे इंडिया से पंद्रह लोग का सिलेक्शन सिलेक्शन हुआ था, और बिहार से हम अकेले थे।
हम्म।
तो जब वहाँ पर एग्जीबिट करने लगे, जब लोग आए देखने के लिए, इतने सारा मतलब लोग आए, इतना भीड़ हुआ, इतना ऑर्डर हमको मिला, तो लगा कि हाँ हम जो काम कर रहे हैं वो बिल्कुल सही कर रहे हैं, और सरकार के तरफ से हमको जो भेजा गया बिल्कुल सही मेरा सिलेक्शन हुआ है।
हम्म। जी। हम्म।
यहाँ आकर के उसका प्रोडक्शन हम डबल कर दिए।
वाह,
बहुत अच्छा हमको मतलब वहाँ से रिस्पांस मिला। रेगुलर बेसिस पर हम कई साल तक बहुत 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 मांग बढ़ गई।
मतलब बहुत मांग बढ़ गई विदेशों में भी इसके। जी जी।
और उसके बाद फिर जाकर के सेकंड जो मेरा एग्जीबिशन हुआ वो सार्क कंट्री का इंटरनेशनल ट्रेड फेयर था भूटान में, थिम्पू में।
अच्छा।
तो यहाँ मेरा ऐसा था जीवन का सबसे अच्छा एक्सपीरियंस रहा है, क्योंकि मेरे हम जितना भी सामान लेकर गए थे वहाँ से एक पीस भी हम लौटा कर नहीं लाए।
जी जी।
ये सबसे अच्छा एग्जीबिशन रहा है मेरे ज़िंदगी का, और इतना अच्छा रिस्पांस रहा कि कई साल तक लगातार हम सप्लाई करते रहे, और उसी का असर है कि आज इतने सारे लोग इसके साथ जुड़े हुए हैं।
हम्म। जी। जी जी।
थर्ड टाइम जब हम आए यहाँ, तो थर्ड टाइम मेरा सिलेक्शन हुआ यूरोप के लिए, स्पेन गए। स्पेन में जब हम गए तो वहाँ पर सिर्फ एग्जीबिशन था, सेल नहीं था, लेकिन इतना अच्छा मतलब रिस्पांस रहा कि लगा कि हाँ इस काम को कर रहे हैं।
हम्म।
अब एक अपने आप में एक गर-, गर्व फील कर रहे थे कि हम इस काम को कर रहे हैं।
गर्व की बात है सर, सही बात है।
और फोर्थ टाइम हमको मॉरिशस भेजा गया।
जी।
मॉरिशस में वहाँ का जो इंडस्ट्री है, वहाँ एक ऑफ़र मिला हम लोगों को कि हमारे यहाँ आप रुक जाइए और यहाँ, यहाँ के लोगों को ट्रेनिंग दीजिए और टिकुली क्राफ्ट में पारंगत कीजिए, ताकि हम लोगों का यहाँ पर इसका प्रोडक्शन हो और विदेश से जो टूरिस्ट लोग आएंगे उन, उनको हम गिफ्ट करें। तो ये मेरे लिए बहुत गौरव का बात रहा है।
जी। बहुत गर्व की बात है सर और इस तरह से ये विदेश में भी उतना ही प्रसिद्ध है जितना हमारे यहाँ, हमारे भारत में।
हाँ हाँ, भारत में डोमेस्टिक मार्केट इसका बहुत ही अच्छा रहा है।
जी। जी, तो मैं ये जानना चाहती हूँ कि इसके प्रोत्साहन के लिए क्या-क्या कदम उठाए गए हैं सर?
हम्म। तो शुरू में मेरा ये था कि मैं 73 से ट्रेनिंग लिए और लगातार 84 तक एक दिन भी बिना बैठे हुए इस काम को हम लगातार करते रहे और पूरे मेरा पूरा परिवार इस काम को किए।
जी।
लेकिन 84 के बाद गवर्नमेंट का कुछ पॉलिसी था कि जितने अच्छे कारीगर होंगे उनको प्रमोट किया जाएगा, उनका, उनको मार्केटिंग सपोर्ट हम लोग देंगे, गवर्नमेंट का पॉलिसी था। लेकिन 84 के बाद पॉलिसी में बहुत सारे चेंजेस आ गया, जिसकी वजह से मार्केटिंग सपोर्ट नहीं मिलने से क्या हुआ कि जितने भी कलाकार थे जो इस काम से जुड़े हुए थे वो लोग सारे काम को छोड़ दिए।
हुँ, हुँ।
और चूँकि मेरा लगाव था, शुरू से ही पेंटिंग के प्रति लगाव था, तो हम क्या किए कि इस कला को घर घर जाकर सिखाने लगे, ट्रेनिंग देने लगे।
हुँ, हुँ। जी।
तो ट्रेनिंग देते देते 1984 के बाद 95 में 11 साल के बाद डीसी हैंडीक्राफ्ट मतलब मिनिस्ट्री ऑफ टेक्सटाइल का पूरे इंडिया में ऑफिस है, जितने भी हैंडीक्राफ्ट का आइटम है उसको लोग बढ़ावा देते हैं।
हुँ, हुँ।
तो वहाँ का असिस्टेंट डायरेक्टर हमको इस काम करते हुए देखे और वो सोचे कि ये तो डाइंग आर्ट के रूप में जाना जाता था, आज भी ये जिंदा है।
जी, जी।
रीजनल ऑफिस कलकत्ता भेजा गया मुझे, उसके बाद दिल्ली भेजा गया, कमिश्नर से मिले और कमिश्नर साहब मुझे प्रॉमिस किए कि आप इंडिया में जितना भी अच्छा एग्जीबिशन होगा उसमें आपको पार्टिसिपेट करने का मौका दिया जाएगा और इस काम को आप जिंदा कीजिए, आगे बढ़ाइए। तो उसके बाद हम सोचे कि इस काम को अगर आगे बढ़ाया जाए, क्योंकि 1973 से लेकर के 93 तक हम खुद अपने हाथ से सारा कटिंग करते थे, सारा काम खुद अपने हाथ से करते थे, करीब पच्चीस हज़ार पीस हम खुद बनाए थे उस वक्त तक। लेकिन हम सोचे कि अगर हम खुद बनाएंगे तो अकेले कितना काम कर पाएंगे, कितना इसको आगे बढ़ा पाएंगे।
जी, जी।
तो मेरे दिमाग में क्यों नहीं इस कला को रोजी रोटी से जोड़े, हम कला को भी आगे बढ़ाएं और रोजगार भी दें।
हुँ। हुँ।
अगर ऐसा होता है तो इस कला को बहुत आगे हम बढ़ा सकते हैं। तो इस हालत में हम क्या किए कि दीघा में मेरा एक ऐसा सेंटर खोले हैं जहां हम बोले कि फ्री ऑफ कॉस्ट हम ट्रेनिंग देंगे और जितने भी गरीब महिला लोग हैं आकर इसका ट्रेनिंग लें।
जी। हुँ, हुँ।
तो समझ लीजिए सैकड़ों की तादाद में लोग आए हैं, इसका ट्रेनिंग लिए और सबको हम रोजी रोटी दिए, सबको काम दिए और हमको लगातार ऑर्डर मिलता रहा, गवर्नमेंट का पूरा सपोर्ट रहा और हमको लगातार अब ऑर्डर मिलने से क्या हुआ कि लोगों को काम लगातार हम देते रहे।
जी।
तो ये काम काफ़ी आगे तक बढ़ा और उसके बाद गवर्नमेंट का भी बहुत अच्छा सपोर्ट मिला। अभी के समय में जैसे उपेंद्र महाते शिल्प अनुसंधान संस्थान में फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेनिंग दिया जाता है छः महीने।
मतलब गुम होती ये जो कला है, इसको हाँ, इसको रोज़गार के रूप में मतलब काफ़ी बढ़ावा मिला और इस तरह से जो हमारी युवा पीढ़ी भी आने लगी इसमें।
हाँ, इसको गवर्नमेंट का बहुत बहुत अच्छा सपोर्ट मिल गया, बढ़ावा मिला। हाँ हाँ हाँ, बिल्कुल बिल्कुल।
जी, जी।
बहुत बहुत लोग इसके साथ मतलब जुड़ रहे हैं। आप गवर्नमेंट का ट्रेनिंग होने से क्या होता है कि लोग ट्रेनिंग ले रहे हैं, मार्केटिंग सपोर्ट मिल रहा है, जगह जगह पर उनको भेजा जाता है कि एग्जीबिशन के लिए या मार्केटिंग के लिए बहुत सारे सेमिनार होता है, एम्पोरियम है, मतलब हर तरफ से गवर्नमेंट का सपोर्ट मिल रहा है ताकि हम लोग इस काम को और आगे बढ़ा सकें और बिहार का इस कला को पूरा दुनिया भर में फैला सकें।
हम्म, तो अभी जो युवा पीढ़ी है इस कला को अपना करके अपना जो एक वो जीवन यापन के लिए इस कला को अपनाना चाह रही हैं और अपना करके किस तरह से लाभ कमा रही हैं सर?
हम्म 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 हाँ। जैसे अभी अभी आपको बताया, जैसे बहुत सारे लोग इसके साथ जुड़ रहे हैं, गवर्नमेंट का सपोर्ट है, तो इससे फ़ायदा क्या हो रहा है कि पहले इसका प्राइस बहुत कम था, लेकिन अभी प्राइस बहुत अच्छा हो गया।
जी। हम्म, हम्म।
जितना मेहनत है, जिस हिसाब से मेहनत करते हैं उस हिसाब से हम इसका प्राइस कर सकते हैं, फिक्स कर सकते हैं।
हम्म। जी।
उससे क्या होता है, इसका जो ये है प्राइस अच्छा हो जाने की वजह से बहुत सारे लोग इसके साथ जुड़ रहे हैं, अच्छा आमदनी भी कर रहे हैं। एक तो बिहार के कला को दुनिया भर में फैला रहे हैं, इस ये तो अलग गौरव है इसका, और साथ साथ इससे अर्न भी कर रहे हैं, साथ साथ दूसरे को भी रोजी रोटी हम दे पा रहे हैं इस कला के द्वारा।
हम्म, हम्म। जी।
तो ये बहुत अच्छी बात है। तो गवर्नमेंट का भी बहुत सपोर्ट रहा है, साथ में बहुत सारे एनजीओ हैं, बहुत सारा प्राइवेट संस्था है जो आगे आकर के हम लोग को पूरा सपोर्ट कर रहे हैं कि इस काम को आप लोग कीजिए और हम लोग आपको सपोर्ट कर रहे हैं। तो इससे ये जो कला है काफ़ी आगे बढ़ा हुआ है और नए नए लोग इसके साथ जुड़ रहे हैं।
जी। हम्म, हम्म।
एज का कोई ये नहीं है, बिल्कुल बच्चे से लेकर के एजेड लोग भी इसके साथ जुड़ रहे हैं। और हर साल, जैसे हर साल हम, मेरा एक ये है कि 200 लोगों को हम खुद ट्रेनिंग देंगे और इसके लिए अलग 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 सेंटर हम खोल लें।
हम्म। जी, तो आपके सेंटर जो चल रहे हैं तो उसमें हर उम्र के लोग आ रहे हैं और इसको ज़िंदा रखने के लिए तो ज़रूरी है, खासकर हमारे युवा आए आगे और इस कला को अपनाएं।
जी जी जी। हाँ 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 हाँ। जी जी, यही मेरा मकसद है कि लोगों को हम ट्रेनिंग दें और इस कला के प्रति उनका जो रुझान है उसको हम रखें और साथ साथ इस कला को हम आगे बढ़ाएं।
जी। जी। तो सर आपको बाहर में विदेशों में बुलाया गया, सम्मानित किया गया, बहुत सारे अवार्ड भी दिए गए, तो इस बारे में कुछ बताएं आप।
जी जी जी। देखिए, अवार्ड मिलने से क्या होता है कि ये पता चलता है कि हम जो काम कर रहे हैं सही कर रहे हैं, सही दिशा में हम जा रहे हैं।
जी।
तो मुझे मैं, मैं 2007-8 में स्टेट अवार्ड मिला, 8-9 में नेशनल लेवल का कलाश्री अवार्ड मिला।
जी।
उसके बाद बहुत सारा संस्था है हमको सम्मानित किए। पिछला साल हमको ministry of culture government of India के तरफ से गुरु शिष्य परंपरा के लिए सम्मानित किया गया कोलकाता में। तो ये मेरे लिए बहुत गौरव का बात है कि इस तरह का सम्मान मुझे मिल रहा है और इस काम को आगे बढ़ाने के लिए प्रोत्साहित किया जा रहा है।
हम्म।
तो इसके लिए बहुत गर्व फील करते हैं कि हम इस काम से जुड़े हुए हैं।
सच में ये बहुत ही गर्व की बात है हमारे देश के लिए और पूरी दुनिया के लिए भी। और सर आप यहाँ पर आए और चलते-चलते मैं ये कहना चाहूँगी कि चलते-चलते हमारे युवा पीढ़ी को आप क्या संदेश देना चाहेंगे जो रोज़गार के लिए इसको अपनाना चाहती हैं, इस कला को?
जी जी जी। मेरा कहना है जो भी यंग जनरेशन है, अगर आपको कला के प्रति रुझान है और आप चाहते हैं कि हमारा जो बिहार का संस्कृति है पूरा दुनिया भर को दिखाएं, तो आप आगे आइए और फ्री ऑफ कॉस्ट ट्रेनिंग लीजिए।
जी। जी।
हम ट्रेनिंग देने के लिए तैयार हैं, आपको कैसे आगे बढ़ना है उसके लिए हम गाइड करने के लिए तैयार हैं। और आप लोग आगे बढ़िए और इस कला को अपनाइए और पूरा दुनिया भर में अपना भी नाम रोशन कीजिए, साथ साथ हमारे बिहार का नाम भी रोशन कीजिए।
जी जी। तो सर आप यहाँ आए और इतनी महत्वपूर्ण जानकारियाँ दी हमारे दर्शकों को, तो इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
आज के लिए बस इतना ही। अगले अंक में हम फिर मिलेंगे एक नए विषय और विशेषज्ञों के साथ। तब तक के लिए मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।